हाई फ्रेंड स्वागत है आपका मेरे चैनल जलग जिन्दगी में आज की वीडियो में मैं बताने वालों कि आप अपने बालों को कैसे खुब्सूरत बना सकते हैं अगर आपके बालों को रफने से डलने से रिजिने से और ग्रे हैर्स का प्राब्लम हो इन सब प्राब्लम को दूर किया जा सकता है एक अच्छे हैर आयल की मसाज से और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेर जरूर कीज़े आईए शुरू करते हैं आज का बीजिए हैर मसाज के लिए सबसे वहत्री नायल है ओनियन आयल रेड ओनियन आयल हमारे बालों के लिए बरतान साबित हुआ है और इसके रिजर्ट भी कमाल के हैं और अभी मानसून चल रहा है म मानसून के मौसम हमारे बालों में नमी सी वनी रहती है उस नमी की वज़े से हमें डेंडर्फ का प्राब्लम हो जाता है है जो स्केल्प होता उसमें इचिंग होने लगती है इस सबसे बहत्री है रिजर्ट देता है वह है ओनियन आयल हमें ओनियन आयल की बालों में अच्छ जादा तारीफ कर रहे हैं थी कि मेरे बालों को बहुत फायदा हुआ है इसके रिजल्ट कमाल के हैं हमारे जो हैर्स की प्राब्लम ते हुए वो दूर हो गई तो फिर मैंने मंगाया और एक मेना यूज करते हुए हो गया सच में ये काम करता है इसके रिजल्ट बहुत है और घ्ला कंजोर होने से सबसे पैले टोठते है और ये उनको रिपआर करता अपर उन्कोंभी मजबूत ऑशि शिल्कि और साइनी बनाता नियुक ये हैं लट्रैनिक ओनीन आयल है हुए और इसमें ने ने उन्हें है हुए जरूर पर ओनीन की कोई द्रशन से प्राबलम ह इसके साथ हैसान है इसमें बिल्कुल भी ओनियन आयल की स्मेल नहीं है और इसमें 14 एसंसें आयल ही म्यूट से मतलब इनको एक रेमडी जैसा काम करता है इसमें 14 आयल मिक्स होने की वजे से एक solution बन जाता है और हमारे बालों को बहुत ही help करता है और एक ब्राउन कलर की प्लास्टिक की बोटल में आता है सिर्फ काड़ बोर्ट की पैकजिंग ने सिर्फ एक बोटल ही मुझे रिस्टिव हुई और मैंने इसको अमेजान से मंगवाया है और इसमें विटामिन E भी है बहुत से आयल में विटामिन E नहीं होते है पर इसमें विटामिन E है जो हमारे बालों के लिए बहुत जरूरी है और यह मुझे को मिला है 350 का यह 250 ml का बोटल है और इसको यूज़ करने का सबसे अच्छा तरीका है अगर आपको अपने हैर वास् दिन पहले अपने हैर में इस फिंगर टिप से हलके हाथों से मसाज कर देना है नेक्स्ट मॉलिंग आप अपने हैर वास्क कर लीजिए आपको खुद फील होगा आप टच करेंगे बालों को लगेगा हाँ सच मुझी आयल काम कर रहा है आपके हैर सिल्की शाइनी और श्मू